दोस्तों BITCOIN में छोटे छोटे पंप और डंप आ रहे हैं और मुझे बहुत पसंद है। ट्रेडर्स के लिए ये गिफ्ट है। हम इसको भुनाएंगे, बताएंगे आपको कि कैसे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बता सकते हो और पर्दा उठाएंगे कि कौन सी वो $744 MILLION की व्हेल है जो ग्रे स्केल BITCOIN ट्रस्ट के $744 MILLION के जीबीटीसी बेचने वाली है। उसके कारण से मार्केट थोड़ी सी डरी हुई है और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मैं इस अपॉर्चुनिटी का ना केवल फ़ायदा उठा रहा हूं बल्कि मैं बिल्कुल नहीं डरता हूं, क्योंकि हमने कई सालों में कई दफ़ा ऐसी बड़ी एंटिटीज़ की BITCOIN मास सेल ऑफ की चेतावनियां देखी हैं जो BITCOIN के प्राइस पे कोई असर नहीं करती। थोड़े से लोग डर के बस बेच देते हैं, प्राइस एक दो हज़ार डॉलर नीचे गिरता है। Let's gear up, next seven minutes में आपको बहुत मजा आने वाला है। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। पहले फोर आवरली टाइम फ्रेम पर टेक्निकल देख लीजिए, क्योंकि BITCOIN सबका गुरु है, BITCOIN के आसपास सब घूमता है। <clears throat> BITCOIN ऑरेंज बॉक्स के अंदर था, ऑरेंज बॉक्स के अंदर वो नौ दफ़ा ट्राई कर चुका है नीचे आने की, but orange box is giving very beautiful support. आप देख सकते हैं ऑरेंज बॉक्स के अंदर ही अगर आपने ट्रेड कर लिया होता, जैसे मैंने कहा I am loving this, क्योंकि मैं छोटे-छोटे स्कैल्प ट्रेड तो दो दो सौ चार चार सौ डॉलर के प्रॉफिट वाले हर आधे घंटे में कर रहा हूँ। I can not make video, I have a full time job, मैं रोज़ नहीं कर सकता हूँ। बट चेतावनी भी दे दूँ कि ऑरेंज बॉक्स जब टूटता है तो जैसे आपने कुछ दिनों पहले देखा था तो बड़ी गिरावट आती है, तो you can use it as a short opportunity also. अगर एक four hourly candle orange box के नीचे क्लोज होती है तो आप एक डेढ़ दो परसेंट का गिरावट देख सकते हैं। वो डिपेंडिंग ऑन आप कितने बाजीगर हैं, कितना बड़ा रिस्क लेके कितना लीवरेज करना चाहते हैं, आप उससे प्रॉफिट बना सकते हैं by five x, ten x, hundred and two hundred x, जो भी आप देखिए, यू आर योर ओन जज। मैं इसमें <clears throat> कोई टिप्पणी नहीं करूंगा, मैं उन यूट्यूबर्स की तरह नहीं हूं जो आपको हाथ ये बोलूँ कि ये ट्रेड अभी ले लो वो, क्योंकि उसमें उनका फ़ायदा होता है। आपने मेरे इस चैनल पर पिछले चार साल में कभी भी नहीं देखा होगा कि मैंने आपको कहा होगा ये वाला टोकन खरीद लो, वो वाला टोकन खरीद लो। कभी इक्का दुक्का मैं सोलाना मैटिक के बारे में बात करूं, Ethereum के बारे में करूं, नहीं तो मेरा फोकस पूरा BITCOIN पर होता है, क्योंकि BITCOIN ऊपर तो सब ऊपर, बाकी आपकी अपनी श्रद्धा है। यस, मैं आपको ये भी ट्यूटोरियल्स देता रहता हूं कि कैसे ऑल्ट कॉइन्स को चूज करें, कैसे टोकनॉमिक्स देखें, कैसे इन्फ्लेशन देखें, कैसे अ, अपनी पसंद से अपनी कन्विक्शन के बेस पे चूज करें कि कौन सा ऑल्ट कोईन अच्छा है। स्टॉक मार्केट की तरफ रुख करते हैं। Stock market last week this week did very well, support प्रतिस्थापित की ऑरेंज बॉक्स के ऊपर, वहां पर भी एक ऑरेंज बॉक्स है। वो बात अलग है कि स्टॉक मार्केट ऑरेंज बॉक्स के बाहर है, जो कि काफी बुलिश, अ, इंडिकेटर है। और जब जब हमने यहाँ से बाउंस लिया है, इसने एक लंबी छलांग ली है ऊपर की तरफ। 4600 तक हम चले गए थे एस एंड पी 500 के अंदर, याद दिला दूं 4850 एस एंड पी 500 का ऑल टाइम हाई है। So that is the number that we are all waiting for कि एक बार एस एंड पी 500 का ऑल टाइम हिट होगा तो मार्केट में मनी की बारिश होगी, ना, ना केवल स्टॉक मार्केट में बल्कि बाकी रिस्क एसेट में भी, क्योंकि मार्केट ऑफिशियली रिस्क ऑन हो जाएगी। सो स्टॉक मार्केट के ट्रेडर्स वेट कर रहे होंगे कि थोड़ा सा और करेक्शन आया, ऑरेंज बॉक्स से जंप ले।
Bitcoin के ट्रेडर्स वेट कर रहे होंगे कि ऑरेंज बॉक्स से ना क्रैश होकर नीचे जाए, बल्कि मुझे लग रहा है कि शायद चला जाएगा। So be take it with pinch of salt, क्योंकि मार्केट में रूमर्स हैं जीबीटीसी के बिकने के बारे में, जिसके बारे में मैं बात करूंगा, तो मार्केट कई बारी ओवर रिएक्ट करती है, तो हम ऑरेंज बॉक्स के नीचे लुढ़क सकते हैं। <clears throat> मेरी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या रहेगी? Both on orange OKX and on BYBIT I am continuing my trading strategy, मैं एग्जिट नहीं कर रहा। और बाय the way BYBIT ने 750 लिमिट कर दी है सब्सक्राइबर्स की। I had a call with them, मैंने अपने पूरे ग्रुप के बिहाफ पर बात करी और उन्होंने मुझे प्रॉमिस किया है कि ये लास्ट लिमिट है, 750 से ज़्यादा BYBIT सब्सक्राइबर्स अलाउ नहीं करता। आप किसी भी बॉट कॉपी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी पर चले जाइए BYBIT पर, आपको किसी भी इन्फ्लुएंसर का, <clears throat> मैं अपने आप को इन्फ्लुएंसर बुला रहा हूँ, वाह, किसी भी ट्रेडर का, किसी भी ट्रेडिंग कम्युनिटी का 750 से ज़्यादा आपको सब्सक्राइबर्स नहीं मिलेंगे, बल्कि हम ही मात्र हैं जिनको इन्होंने ये लिमिट दी है। सो या I am sticking to my belief कि मैं लॉन्ग रहूँगा बिटकॉइन के ऊपर, इथेरियम के ऊपर, on OKX and on BYBIT. I am not changing that. यदि आप इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का हिस्सा बनना चाहते हैं तो दोस्तों अभी वक्त है, पूरा फायदा उठाइए। OKX पे अकाउंट क्रिएट कर लीजिए, $60,000 तक का ज्वाइनिंग बोनस है। अगर आपके, आपको OKX पसंद नहीं है, अगर आप ऑलरेडी उस पर कर चुके हैं, तो फिर आप बाकी एक्सचेंजेस भी ट्राई कर सकते हैं। बिटगेट के ऊपर 8,400 तक का बोनस है, BYBIT के ऊपर मिल जाएगा आपको। I think I think you can take full advantage if I were you, और मैं नहीं करता हूँ वैसे ऐसे, बट अगर मैं आपकी जगह होता और थोड़ा छोटा इन्वेस्टमेंट होता तो मैं इन ज्वाइनिंग बोनसेस का पूरा फ़ायदा उठाता। लाइक मल्टीपल फ़ोन नंबर से क्रिएट करो, के वाई सी अपने फैमिली मेम्बर्स के नाम से करो, फ़र्क नहीं पड़ता। अनलेस अनलेस एंड अनटिल अगर आप टैक्स पे कर रहे हैं और प्रॉफिट के ऊपर, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Everything is fine in India. अगर आप इंडियन कंप्लायंस के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, मैं आपको हेल्प करूंगा। ब्लैक रॉक ने बोला है कि वो <coughs> एसईसी से फिर जाके मिले हैं कल about revise plan for redemption process of their ETF। आपको एक महीने पहले इस चैनल पर हमने ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी कि कैसे एसईसी को चिंता है about redemption process of bitcoin by ETF owners, तो उसके ऊपर इन्होंने क्लैरिटी दी है। नाउ बात करते हैं रूमर के बारे में, फंड के बारे में, जिसके कारण से मार्केट ओवर रिएक्ट करती है। एफटीएक्स को $744 MILLION, उनके पास टोटल 7-8 बिलियन डॉलर के जो भी एसेट्स है उसमें से 744 मिलियन ग्रे स्केल ट्रस्ट के शेयर्स हैं, इसको शेयर्स बोलते हैं लोग। <clears throat> और यहाँ पर रूमर है मार्केट बिटकॉइन इसलिए ओवर रिएक्ट कर रहा है कि they might sell it because उनको अप्रूवल मिल गया। तो मैं यहाँ पे दो चीज़ों पर कड़ा कटाक्ष टिप्पणी करना चाहता हूँ। पहला तो ये <clears throat> कि अगर मैं सौ रुपये के जीबीटीसी शेयर्स बेचता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि ग्रे स्केल भी सौ रुपये के बिटकॉइन अपने पास से बेचेगी। It does not work like a ETF because they have a lot of reserves, they may or may not sell depending on the price action. Number दो, grey scale bitcoin trust, F T X, माफ कीजिएगा, F T X for them to sell this much of a shares can take years. मैंने बताया कि मैंने इतने सावन देखे हैं, हमने माउंट गॉक्स का पतन देखा, माउंट गॉक्स के बिलियंस ऑफ डॉलर्स के शेयर जब जब्त हो गए थे, हैक हो गए थे, दे रिकवर्ड इट, और अब तक माउंट गॉक्स ने अपने यूजर्स को इशू नहीं किए हैं। हमने बात की थी सेल्सियस की, वॉयजर की, हमने बात की थी आ, आ, सिल्क रोड के द्वारा जब्त किए गए बिटकॉइंस की जो यूएस गवर्नमेंट बेचने वाली है बेचने वाली है, कितने सालों बाद उन्होंने आज बेचे हैं। अगर आप वेट कर रहे हो तो अभी भी वन फोर्थ ही बेचे हैं। तो अगर आप वेट करेंगे कि अरे जब ये ग्रे स्केल अपने, जब एफ टी एक्स अपने ग्रे स्केल बिटकॉइन ट्रस्ट बेच लेगा उसके बाद मैं खरीदूंगा और मार्केट क्रैश करेगी, याद रहे is just a knee jerk reaction. बल्कि एक बड़ी बिटकॉइन व्हेल ने पिछले तीन हफ्तों में 424 मिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन खरीदे हैं। अब मैं आपको हर हफ्ते नेट एसेट फ्लो दिखाता हूं क्रिप्टो मार्केट में कितनी इन्वेस्टमेंट आई है, और वो नॉर्मली दो तीन सौ चार सौ मिलियन डॉलर्स पर वीक रहती है। इमेजिन एक अकेली व्हेल जिसने ग्यारह हज़ार दो सौ अड़सठ बिटकॉइन फ्रेश खरीदे हैं नवंबर 10 से लेकर अब तक। By the way they are the seventy fourth largest hodlers, they are not very big whale, they are seventy fourth largest bitcoin whale, but still they are buying it, preparing for the ETF, they are front running it. They are the smart money, they are not the ones who get panicked by five hundred dollars point of recovery. याद रहे दोस्तों, पीछे मुड़ के देखो, चार हफ्ते पहले तक सोलाना बीस डॉलर से भी नीचे था, अभी सिक्सटी डॉलर्स पे है। बिटकॉइन चार हफ्ते, पाँच छः हफ्ते पहले तक स्ट्रगल कर रहा था अट्ठाईस हज़ार डॉलर पे, आज हम काफ़ी ज़्यादा पंप कर चुके हैं। तो थोड़े बहुत करेक्शन आर वाजिब, क्योंकि मैंने हमेशा कहा है कि अगर आप पहाड़ पर भाग के चढ़ते हो तो आप थमोगे, आधा घंटा रुक के सांस जरूर लोगे, and that is the analogy. आज हम गिव अवे का सवाल शुरू करते हैं। शनिवार इतवार को मैं गिव अवे शुरू करूंगा। आज का जो गिव अवे का सवाल है वो आपको बताना है कि जो सबसे एक बड़ी व्हेल ने जिसने 424 मिलियन डॉलर के बिटकॉइन खरीदे हैं उनकी रैंकिंग क्या है, how big are they. तो आज से शुरू कर देते हैं, बिगुल बजा देते हैं गिव अवेज का। शनिवार को आप लकी विनर्स हो सकते हैं। कमेंट कीजिए और अपना यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिएगा कमेंट के साथ, वरना मैं पता नहीं कर पाऊंगा कि आपको ट्रांसफर कैसे करने हैं अगर आप विजेता हुए। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।